Dear learners, welcome to NIOS Studio. मैं डॉक्टर रजनी दुबे। आज हम बात करेंगे communicable disease chapter two. Last chapter में हमने Communicable डिजीज़ के बारे में बात करी थी, जिसमें हमने वाटर बॉर्न, एयर बॉर्न और बैक्टीरिया बॉर्न, वायरल डिजीज़, इन सब के बारे में बात करी थी, जैसे चिकन पॉक्स, मीज़ल्स, पोलियो। आज हम बात करेंगे Communicable disease due to parasitic infection और सेक्सुअली ट्रांसमिटेड Communicable डिजीज़। आज हम इन दो टॉपिक के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं डेंगू के बारे में। Dengue is a mosquito borne disease. It is transmitted by the bite of an Aedes mosquito infected with the dengue virus. Means कि जो इन्फेक्टेड पर्सन होता है, जब ये उसको बाइट करता है और उसके बाद दूसरे हेल्दी पर्सन को बाइट करता है, तो it transfer the infection to the other person. तो in this way it's again a communicable disease. अब इसमें क्या-क्या सिम्टम्स आते हैं? Dengue fever remain seven to ten days, then it will disappear. कई बार डेंगू फीवर जो है सेवन टू टेन डेज रहकर डिसअपियर हो जाता है without any complication. But sometimes, uh, there are some complication and due to that complication ये फेटल हो जाता है। पहला है डेंगू हेमरेजिक फीवर। जब डेंगू बिकम हेमरेजिक तो उस कंडीशन में there is a bleeding from the mouth, gums और नोज। और जब ऐसा होता है तो हम प्लेटलेट काउंट्स कराते हैं और platelet counts day by day lower होने लगते हैं, और lower number of platelets in blood. उसके बाद डेंगू शॉक सिंड्रोम हो जाता है, जिसमें लो बीपी विथ फीवर रहता है। This situation can be fatal because अगर बहुत लो बीपी हो जाता है तो कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता है। ये हमने डायग्राम में भी दिखाया है। डेंगू फीवर के साइन एंड सिम्टम्स, आपकी लिम्फ ग्लैंड स्वेल कर जाती है, हाई ग्रेड फीवर होता है, मसल एंड जॉइंट में इतना पेन होता है कि आप खड़े भी नहीं हो पाते बिस्तर से, नोज से ब्लीडिंग होने लगती है, पेट में बहुत दर्द रहता है, इवन एक्सेसिव वॉमिटिंग होने लगती है। जब पेशेंट को एक्सेसिव वॉमिटिंग होती है तब आपको उसको इमीडिएटली, इवन पहले ही जैसी आपको ब्लीडिंग नज़र आती है, या कई बार ऐसा होता है स्किन पे रैशेज़ भी नज़र आने लगते हैं, जैसे ही आपको रैशेज़ नज़र आते हैं हाई ग्रेड फीवर के साथ, फीवर नहीं उतर रहा है, पेशेंट को इमीडिएटली हॉस्पिटलाइज करना चाहिए। Treatment, there is no specific treatment for dengue. Give plenty of fluid, paracetamol can be given in a fever. इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर फीवर आता है तो आपको सिर्फ पैरासीटामोल ही देनी है, no aspirin, no Nimulid, nimesulide and aspirin कभी नहीं देनी है। In case of blood loss transfuse the platelets.
Treat the patient under medical supervision. जो हेल्थ वर्कर्स हैं वो ऐसे पेशेंट को ट्रीट करने की कोशिश ना करें। Always try to take them to the hospital. अब प्रिवेंशन, प्रिवेंशन में आपको क्या-क्या करना है? प्रिवेंशन में सबसे पहले तो आपको अगर आपके कूलर में कहीं पड़ा हुआ पानी है तो उसको क्लीन करना है। डेंगू का जो मच्छर है वो हमेशा साफ़ जगह पर पैदा होता है, तो अगर मान लीजिए पानी है तो पानी को आप कूलर को क्लीन करके रख दें, उस पर मिट्टी का तेल डाल सकते हैं, ठीक है। पूरे कपड़े, जब अभी स्कूल खुलते हैं और डेंगू बहुत तेज़ी से होने लगता है तो टीचर्स बच्चों को बोल देते हैं कि आप जो है फुल स्लीव के कपड़े पहन कर आएँ, मच्छरदानी में सोएं, तो जितना हो सके मच्छरों से बचें। अब next disease is leprosy. Leprosy is a chronic infection disease caused by Mycobacterium leprae. The disease mainly affect the skin and the peripheral nerves. Leprosy जिसे हम कुष्ठ रोग भी कहते हैं, इसके साथ सबसे बड़ी जो परेशानी है वो ये है कि लोग इसको ट्रीट नहीं करते हैं और जिन लोगों को लेप्रेसी या कुष्ठ रोग हो जाता है उसको सोशली निगलेक्ट किया जाता है। तो ऐसा ना करें। इट्स, uh, पहले लोग सोचते थे कि ये ठीक नहीं होता है, बट ऐसा नहीं है। It is a hundred percent curable disease. Leprosy is a slowly developing disease and progressive disease. ये एकदम नहीं होता है, धीरे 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 ये डेवलप होता है और फिर हमको पता चलता है। इसमें देखिए पहले रेड स्पॉट आते हैं ऑन स्किन, और सबसे बड़ी बात है कि जब स्पॉट आते हैं और उन पे अगर आप पिन भी मारते हैं तो पेशेंट को फील नहीं होता है, उसको वैसा दर्द नहीं होता है जैसा कि आम लोगों को होता है। नमनेस हो जाती है, वही मैंने कहा टच सेंसेशन रिड्यूस, आप उसको चुटकी भी मारेंगे तो उसको नहीं पता चलेगा। और उसके बाद जब आपको ऐसा पता चले आपको तभी ट्रीट कर लेना शुरू कर देना चाहिए, आपको ज़्यादा वेट नहीं करना चाहिए। अगर आप तभी ट्रीट नहीं करते हैं तो स्किन पे नोड्यूल्स बनने शुरू हो जाते हैं और धीरे-धीरे वो आपकी एबनॉर्मलिटीज़ में कन्वर्ट हो जाते हैं। इवन कई बार हमने देखा है कि डिफॉर्मिटीज़ भी हो जाती है, हाथ पैर जो हैं एकदम टेढ़े हो जाएंगे नोड्यूल्स के कारण, तो आप इनिशियली ही इसका ट्रीटमेंट कर लें। Next is tuberculosis. Tuberculosis जैसा कि सब जानते हैं बहुत ही कॉमन डिजीज़ है। It's one of the major cause of so many death. So tuberculosis is an infectious disease caused by bacteria Mycobacterium tuberculosis that usually affects the lung. ये भी लंग को ही अफेक्ट करता है।
TB is an airborne pathogen, meaning that the bacteria that cause TB can spread through the air from person to person. कि जब वो स्नीज करेगा, कफिंग करेगा, तो उसके माउथ से उसका बैक्टीरिया जो हेल्दी पर्सन है उस तक चला जाता है और healthy person get infected. People with low immunity, जिनकी इम्यूनिटी लो है, वो अगर वो बहुत जल्दी इन्फेक्टेड होते हैं। Suffering with AIDS, even AIDS में भी इम्यूनिटी बहुत लो रहती है, तो जिन लोगों को एड्स होता है they also get tuberculosis, are more prone to the disease. ये देखिए ट्रांसमिशन ऑफ ट्यूबरक्लोसिस कि किस तरीके से पेशेंट खांस रहा है और जब वो खांसता है तो बैक्टीरिया जो है बाहर निकल आते हैं और एयर में वो बहुत, जब सन रेज होती है, जब ह्यूमिड होता है, टेम्परेचर ज़्यादा होता है, तो बैक्टीरिया बहुत तेज़ी से ग्रो करता है और जो एक हेल्दी पर्सन होता है जब वो ब्रीथ करता है तो उसने सांस से, उसके ओसोफेगस से सीधा उसके लंग्स में वो बैक्टीरिया चला जाता है and lungs get infected with the tuberculosis. Symptoms, ये भी एक प्रोग्रेसिव डिजीज़ है, जल्दी से आपको नहीं पता चलता है कि ट्यूबरक्लोसिस है, बट अगर किसी को तीन हफ्ते से परसिस्टेंट कफ है जो कि ठीक नहीं हो रही है तो उसको इमिडिएटली सारे टेस्ट कराने चाहिए ट्यूबरक्लोसिस के लिए। लो ग्रेड, कई बार आपको ज़रूरी नहीं कि कफ हो, कई बार लो ग्रेड फीवर ही बना रहता है। आप देखते हैं कि आपको एक हफ्ते से फीवर उतर ही नहीं रहा है, 99 है, कभी 100 हो जाता है, तो आप उसके लिए ये सोचते हैं कि जनरल वीकनेस के कारण हो रहा है, ऐसा नहीं है। जब लगातार लो ग्रेड फीवर रहे तो go for the investigation of tuberculosis. Weight loss, बिना रीज़न के वेट लॉस हो रहा है, लिम्फ ग्लैंड्स जो हैं वो आपकी एनलार्ज हो जाती है, स्पेशली एक्सिलरी लिम्फ ग्लैंड्स। ये लंग ट्यूबरक्लोसिस में होता है, बट ट्यूबरक्लोसिस इंटेस्टाइनल भी होता है, सेरिब्रल भी होता है, बोन भी, बोन ट्यूबरक्लोसिस भी होता है। इंटेस्टाइनल ट्यूबरक्लोसिस में आपको appetite, appetite, loss of appetite सभी तरीके के ट्यूबरक्लोसिस में होती है, बट इंटेस्टाइनल ट्यूबरक्लोसिस में ज़्यादा होती है। डायरिया हो रहता है जो कि ठीक ही नहीं होता है, इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन हो जाती है, सेरिब्रल हेमिस्फीयर में आपको पैरालिसिस हो सकता है, आपकी याददाश्त जा सकती है। बोन ट्यूबरक्लोसिस में you have a pain all over the body जो कि किसी भी पेन किलर खाने से या किसी भी चीज़ से ठीक नहीं रहता है, फटीग रहता है। तो ये सारे सिम्टम्स जो हैं आपको इंडिकेट करते हैं कि you go for the investigation. अब आप डायग्नोस कैसे बनाएंगे कि पेशेंट is tubercular, तो जो उसका स्पूटम होता है, जो वो खांसता है, उसका हम टेस्ट कराते हैं। उसके अंदर A F B, A F, A F B जा, A F B is acid fast bacilli, जो कि आपका बैक्टीरिया है वो पॉजिटिव रहता है। उसके अलावा हम एक्सरे चेस्ट कराते हैं, उसमें भी आपको स्पॉट नज़र आते हैं। अगर सेरिब्रल टीबी है तो हम उसका सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड इन्वेस्टिगेट कराते हैं, उसमें भी ए एफ बी पॉजिटिव आ जाता है। ब्रेन का एम आर आई कराते हैं, अगर लिम्फ ग्लैंड्स जो कि स्वेलन है, जैसे मैंने बोला एक्सिलरी लिम्फ ग्लैंड स्पेशली, उसकी एफ एन ए सी कराई जाती है। F N A C is the fine needle aspiration cytology. उसके अलावा तब भी अगर कंफर्म नहीं होता तो हम जीन एक्सपर्ट टेस्ट करके टीबी को कंफर्म करते हैं। अब हम बात करते हैं ट्यूबरक्लोसिस के ट्रीटमेंट के लिए। तो patient with A F B positive, जिसका एसिड फास्ट बेसिलाई पॉजिटिव हो, उसको आइसोलेट करें, क्योंकि उसके स्पूटम में बैक्टीरिया हैं। जब भी वो कफिंग करेगा, स्नीजिंग करेगा, तो bacteria come into the air, तो इसलिए उसको आइसोलेट रखें। Give A T T treatment for six to eight month और it can be extended depending upon the severity of the disease. Like अगर बोन ट्यूबरक्लोसिस है तो उसमें we give the treatment up to nine to twelve months. तो जो ट्रीटमेंट है वो जब तक डॉक्टर ना कहे आप ना छोड़ें। Four medications are most commonly used: ethambutol, ethambutol, isoniazid, pyrazinamide and rifampicin. अब एक है डॉट। डॉट इस टाइम सरकार के द्वारा चलाया गया एक प्रोग्राम है, that is the directly observed treatment. This is for the health workers. Directly observe treatment means कि वो डायरेक्ट पेशेंट को अपने हेल्थ सेंटर बुलाएं, वहाँ पर अपने सामने उसको दवाई खिलाएं और ऑब्जर्वेशन में रखें कि पेशेंट प्रॉपरली ट्रीटमेंट ले रहा है या नहीं ले रहा, वो अपने ट्रीटमेंट को बीच में तो नहीं छोड़ रहा है। तो with the help of DOT we just try to treat the patient. अब next disease is the diphtheria, जिसको गलघोटू भी बोलते हैं। Diphtheria is an infectious disease caused by the bacterium Corynebacterium diphtheriae, which is primarily infect the throat and the upper airways. ये यूजुअली बच्चों में होता है। Children under the age of five are at risk of getting diphtheria. इसमें बच्चे को फीवर आता है, उसको कुछ भी स्वलो करने में प्रॉब्लम आती है, फाइनली उसका जो एयर वे है उसमें ब्लॉकेज आ जाती है और धीरे धीरे अगर हम नहीं ट्रीट करते हैं तो एक झिल्ली सी उसके पूरे गले को घेर लेती है और धीरे धीरे उसको ऐसा लगने लगता है कि मेरा गला बंद हो रहा है, मैं सांस नहीं ले पा रहा हूँ, और कभी-कभी वो फेटल भी हो जाता है और बच्चा कोलैप्स भी कर सकता है। डिप्थीरिया का वैक्सीनेशन होता है, जो हम डीपीटी लगवाते हैं, उसमें डिप्थीरिया का वैक्सीन बच्चे को लगाया जाता है। यही उसका एक प्रिवेंशन और ट्रीटमेंट है। Next is food poisoning. Food poisoning is a major cause of gastroenteritis. जो लोगों को वॉमिटिंग, लूज मोशन होते हैं, उसका मेन कॉज फूड पॉइजनिंग ही है। Gastroenteritis is usually caused by virus, bacteria और parasite. When the source of such infection is contaminated food, it is called food poisoning.
इसमें पैक्ड फूड जो आप लेते हैं, आप नहीं जानते वो कब का पैक किया हुआ है, उसकी क्या कंडीशन है। स्ट्रीट फूड, स्ट्रीट फूड के बारे में भी आप नहीं जानते हैं कि ये कब का बना होगा, पता नहीं दो दिन पुराना है, उसने किस बर्तन में बनाया है, किस कंडीशंस में बनाया है, हाइजीन फॉलो किया है या नहीं किया है। Contaminated food and contaminated water by any mean are the cause of food poisoning. ये देखिए फूड पॉइजनिंग मैंने दिखाया है किस तरीके से पेट में दर्द होता है, कैसे उसको उल्टी होती है, कैसे उसके सर में दर्द होता है। ये सब फूड पॉइजनिंग के ही सिम्टम्स हैं कि फूड पॉइजनिंग में क्या होता है। अब कॉजेज़, कॉजेज़ में ज़रूरी नहीं है कि जो आप स्ट्रीट फूड खा रहे हैं या आप जो खुला खाना खा रहे हैं उसी से प्रॉब्लम हो। कई बार ऐसा होता है कि जो आप फ्रूट्स भी ख़रीद के ला रहे हैं, आप ये सोच के ला रहे हैं they are the fresh fruit, वो उनमें बहुत सारे केमिकल प्रेजेंट हो सकते हैं। लाइक कई बार हमने देखा है जो सेब बहुत चमक रहा होता है, अगर आप उसको किसी कपड़े से साफ़ करने की कोशिश करते हैं तो उसके अंदर बहुत सारा वैक्स लगा होता है जो आपके कपड़े पे आ जाता है। तो there are so many chemicals present in our food which can cause the food poisoning, like arsenic. Some sea foods like झींगा मछली जो आप खाते हैं उसमें वो कंटामिनेटेड होती है, can be cause by bacteria, virus और parasite. Beef, muttons and chicken are also the source of food poisoning. Unhygienic conditions, use of chemical fertilizer in production of time, जब प्रोडक्शन हो रहा है उसी टाइम जो है उसमें बहुत सारे फर्टिलाइजर्स डाल दिए गए हैं जिसके कारण वो फूड में एज it is हैं और आप उसको ऐसे का ऐसा खा रहे हैं। तो हम बात करते हैं प्रिवेंशन की, क्योंकि फूड पॉइजनिंग में बहुत सारी कॉम्प्लिकेशन आ जाती हैं। कई बार कई बार ऐसा होता है कि ठीक होने के बावजूद भी आपको हमेशा पेट में दर्द रहता है, इंटेस्टाइन्स में इन्फ्लामेशन हो जाती है, उस टाइम तो आपका लूज़ मोशन और डायरिया ठीक हो जाता है, बट कोलाइटिस रह जाता है, इरिटेटिव बावल सिंड्रोम्स रह जाते हैं। तो इन सब से बचने के लिए आपको प्रिवेंशन करनी बहुत ज़रूरी है। प्रिवेंशन में सबसे ज़्यादा ज़रूरी है maintain good hygiene condition. Good hygiene condition से मतलब वही है जो मैंने पिछले लेक्चर में कहा, इस लेक्चर में कहती हूँ और बार-बार बोलती हूँ कि हेल्थ वर्कर्स स्पेशली जो पुअर हैं, इलिटरेट लोग हैं, जो थिकली पॉपुलेटेड एरियाज़ में रहते हैं, go and educate them how to maintain good hygienic condition. Always wash their hands before and after defecation, before making food, even after taking food. हाथ हर वक्त पानी से धोएं, अपने आप को साफ़ सुथरा रखें। दूध जो वो लेते हैं वो पाश्चराइज्ड होना चाहिए, ऐसे नहीं कि दूध लिया और पी लिया। Always took pasteurise milk, never took packed food. अगर पैक्ड फूड ले भी रहे हैं तो उसमें उसके बारे में पूरी डिटेल आपको पता होनी चाहिए। स्टे फूड मतलब बासा खाना नहीं खाना चाहिए, स्ट्रीट फूड नहीं खाना चाहिए। अगर खाना भी है तो you should see कि वो फूड किन कंडीशंस में बना है, कैसा है, प्रॉपरली कवर्ड है नहीं है, किस तरह का ऑयल उसमें यूज़ किया गया है, जो वर्कर उसको बेच रहा है वो खुद कैसा है। You should inquire each and everything before taking any street food. In case of food poisoning, अगर हो भी जाती है फूड पॉइजनिंग तो advise the patient to take O R S and take medication from the doctor. अगर ओ आर एस से उसका प्रॉब्लम नहीं सॉल्व हो रहा है, उसको डायरिया लगातार हो रहा है, उसको वॉमिटिंग हो रहा है, उसको एब्डोमेन में पेन हो रहा है, then go to the doctor and take medications from doctor. Now अब हम बात करते हैं सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज़, जिनको हम एस टी डी बोलते हैं। Sexually transmitted disease are infections that pass from one person another person through sexual contact. ये जो हमने पहले आपको बताया था कि डायरेक्ट कॉन्टैक्ट से जो Communicable Disease होते हैं उसमें S T Ds are the most common disease जो कि डायरेक्ट कॉन्टैक्ट से होते हैं। There are so many diseases which are S T D, but here we will discuss about some of the disease like gonorrhea, syphilis, hepatitis B, AIDS, trichomonas vaginitis. क्या सिम्टम्स हैं जिनसे हम सोच सकते हैं कि patient is suffering with the S T D? There are some symptoms and complications. Unusual और odd smelling vaginal discharge. Sometime patient come to us, clinic में आती है और बताती है कि आ, उसके डिस्चार्ज में बहुत स्मेल है और बड़ी ऑड सी फीलिंग हो रही है उसको। The colour of the discharge is very unusual. उसके अलावा उसका क्वाइटस पेनफुल होता है, जब वो यूरिन पास करती है तो उसको बर्निंग होती है, पेनफुल यूरिनेशन होता है। Same thing happen with the male also. ज़रूरी नहीं कि this problem only lies with the female, same thing happens with the male also. तो सेम प्रॉब्लम लेके मेल्स भी आते हैं। उसके अलावा अगर एसटीडी हो जाता है तो what are the complications they faces. Urethral stricture, urethral stricture मतलब जो यूरिन पास करने का वो है उसमें कहीं कहीं स्ट्रक्चर हो जाता है। इनफर्टिलिटी और सब फर्टिलिटी, कई बार पूरी तरीके से इनफर्टिलिटी हो जाती है और कई बार sub fertility. Sub fertility is a temporary fertility, temporary infertility. जैसे आप एसटीडी ठीक करते हैं तो वो दोबारा से फर्टाइल हो जाता है। Congenital abnormalities infant, congenital abnormalities infant ऐसे होती है कि अगर पेशेंट प्रेग्नेंट है और उस time during pregnancy she suffering with the STD, तो जो बेबी डिलीवर्ड होगा उसमें कंजेनाइटल एबनॉर्मलिटीज़ होंगी। इसीलिए हम टॉर्च टेस्ट कराते हैं और बाकी और टेस्ट भी कराते हैं ये देखने के लिए कि जो पेशेंट प्रेग्नेंट है या जो वुमेन प्रेग्नेंट है उसके अंदर कोई एसटीडी डिजीज़ तो नहीं है। अगर एसटीडी डिजीज़ होता है तो we just try to abort the baby.
अब हम बात करते हैं एसटीडी डिजीज़ में सिफिलिस के बारे में। तो syphilis is caused by bacterium called Treponema pallidum. Males are more prone to syphilis than females. Poor or economically weaker sections are more prone to this disease. Always I am telling you the poor and economical weaker because they have less education, they don't know how to do uh, the safe sex. उनको कुछ आइडिया नहीं रहता है एंड वो अपने घर छोड़ के दूसरी जगह काम करते हैं, तो अनसेफ सेक्स होने के कारण भी they suffer with the STD. Symptoms appear between ten to ninety days, 10 से 90 दिन के अंदर सिम्टम्स आते हैं, इसलिए कई बार इस इन्फेक्शन का पता बहुत ज़्यादा सिवियरिटी होने पर पता चलता है। ये इसका पॉजिटिव बैक्टीरिया है जो कि एकदम हुक जैसा लगता है। सिम्टम्स एंड ट्रीटमेंट सिफिलिस का sores appear outside the vagina और पेनिस ऑफ द मेल, मतलब आपको एक घाव, फीमेल आके ये कंप्लेन करती है कि वेजाइना के बाहर एक घाव सा मुझे फील हो रहा है, सेम कंप्लेन मेल करता है। Swelling in knee and groin region without pain, आपको घुटनों में और जांघों में सूजन आ जाती है मगर कोई दर्द नहीं होता है। If not treated due to social, कई बार सोशल डिलेमा के कारण भी पेशेंट डॉक्टर के पास नहीं जाता है और वो इस प्रॉब्लम के साथ ही रहता है। उस उस केस में प्रॉब्लम बढ़ जाती है। You will get rashes on penis, boils in mouth and swelling in joints. Syphilis can be cured with antibiotics. पहले पेनिसिलिन दिया जाता था, but there are so many broad spectrum antibiotics which are given to the patient. However, it is important that you get tested and treated early on. जैसे ही आपको पता चलता है, आपको हल्की सी शंका भी होती है, कुछ भी अनयूजुअल आप फील करते हैं अपने जेनाइटल पार्ट्स में, तो you go to the doctor and start the treatment as early as possible. Next is gonorrhoea. Gonorrhoea is caused by the bacterium Neisseria gonorrhoeae. इसमें भी पेनफुल एंड बर्निंग मिक्चुरेशन होती है। Symptoms are almost common, but हम डिफरेंशियल डायग्नोसिस से ही जो है डायग्नोस कर पाते हैं कि patient is suffering with the which disease. इसमें जो कॉमन सिम्टम है वो है वाइट, येलो और green urethral discharge. With the help of discharge we can find out the gonorrhoea कि इसका जो डिस्चार्ज हो रहा है उसका जो कलर होता है एकदम अनयूजुअल होता है, उसे देख के ही हम फाइंड आउट कर लेते हैं कि पेशेंट हैज़ हैज़ और her suffering with the gonorrhoea. इसकी कॉम्प्लिकेशन में भी यूरेथ्रल स्ट्रक्चर हो जाता है। इसका ट्रीटमेंट भी सेम लाइक सिफिलिस है, फुल कोर्स ऑफ एंटीबायोटिक लेना चाहिए। बीच में जब तक डॉक्टर ना कहे तब तक आपको ट्रीटमेंट स्टॉप नहीं करना होता, एंटीबायोटिक्स को बंद नहीं करना होता, should take the complete antibiotics.
एसटीडी में जो बहुत ही dangerous, complicated, lead to death disease है, वो है AIDS. AIDS is a acquired immunodeficiency syndrome. Acquired immunodeficiency से ही आपको पता चल रहा होगा, जिस ऐसा डिजीज़ जिसके अंदर आपकी जो इम्यूनिटी पावर है, द जो पावर आपको डिजीज़ से लड़ लड़ने के लिए तैयार करती है, उसमें डेफिशिएंसी आ जाती है। Is a chronic potentially life threatening condition cause by the humo human immunodeficiency virus, जिसको हम एच I we कहते हैं, उसके कारण ये होता है। Targets and alter the immune system. आपके ये सीधा आपके जो इम्यून सिस्टम के टी सेल्स होते हैं उनको टारगेट करता है, उसको अल्टर कर देता है और एकदम आपकी इम्यूनिटी सिस्टम को डेफिशिएंट कर देता है। तो इसके कारण आप जो डिजीज़ किसी को नहीं भी होते वो भी हो जाते हैं और आप हमेशा ही बीमार रहते हैं। It is not a hereditary disease, it is a acquired disease. कई बार लोग कहते हैं कि पेरेंट्स को है तो बच्चे को भी होगा। It's not a hereditary disease, जैसा कि एज से ही पता चल रहा है, acquired immunodeficiency syndrome, it's acquired disease. H I V positive means person get infected between six to twelve weeks. और कुछ बातें और हैं एड्स के बारे में आपको जो पता होनी चाहिए। लोग कहते हैं कि हैंडशेक करने से एड्स हो जाता है, कपड़े पहनने से एड्स हो जाता है, साथ में खाना खाने से, मतलब हैंडशेक स्पेशली लोग उनको सोशली उनके साथ मिलना पसंद नहीं करते हैं, उनसे बात करना पसंद नहीं करते हैं, तो this is wrong. It's sexually transmitted disease. इसमें कोई भी हैंडशेक, बात करना, साथ में बैठने से, उससे मिलने से आपको एड्स नहीं होता है। इसमें सबसे ज़्यादा जो ख़तरनाक होता है वो होता है विंडो पीरियड। विंडो पीरियड वो पीरियड होता है, the window period is a time between potential exposure to H I V, जब आप बिल्कुल एच I we के एक्सपोजर में आ चुके हैं एच I V infection के, and the point when the test will give an accurate result. But जब आप टेस्ट कराते हैं तो you have the accurate result and you feel that I am healthy, I am H I V negative. But ऐसा नहीं होता है, you are H I V positive. During the window period, a person can be infected with H I V and be very infectious but still test H I V negative. तो विंडो पीरियड का जो पेशेंट होता है it's very infectious, specially for the blood bank. जब आप ब्लड बैंक में उसका ब्लड लेते हैं तो आप टेस्ट करते हैं तो वो उसका एच I we negative आता है और आप वो ट्रांसफ्यूजन किसी को भी कर देते हैं एंड पेशेंट जो कि हेल्दी था वो इन्फेक्टेड हो जाता है because of this infection. अब हम एड्स के सिम्टम्स की बात करते हैं। रैपिड वेट लॉस, एकदम आपका वेट लॉस होने लगता है। तो जो विंडो पीरियड्स की मैंने बात करी है तो आप ये मॉनिटर करिए कि पेशेंट का वेट लॉस इतनी रैपिडली क्यों हो रहा है। ट्यूबरक्लोसिस में भी वेट लॉस होता है बट इसमें वेट लॉस और तेज़ी से होता है।
रिकरिंग फीवर, उसको बार बार हाई ग्रेड फीवर आता है। ट्यूबरक्लोसिस में फीवर बहुत लो ग्रेड होता है। और प्रोफ्यूज़ नाइट स्वेट, वो सो के सो रहा होगा तो पूरा बिस्तर उसका पसीने से गीला हो जाएगा रात के टाइम, एंड वो नहीं समझ पाता कि मुझे इतनी स्वेटिंग क्यों हो रही है। Prolonged swelling of lymph glands in the armpits, groin और नेक। बहुत टाइम से उसकी लिम्फ ग्लैंड जो है उनमें स्वेलिंग हो रही होती है, स्पेशली आर्मपिट्स में, गोराइंस में और नेक में। जब बहुत टाइम तक आपकी ऐसी स्वेलिंग रहे तो it's indicative of some disease. ज़रूरी नहीं कि इट्स एड्स, तो you should go for the investigation. तो अगर कोई भी ऐसी स्वेलिंग के बारे में किसी भी हेल्थ वर्कर से बात करता है तो ही और she should know कि उसको मुझे इन्वेस्टिगेट कराना है फॉर ट्यूबरक्लोसिस और फॉर एड्स बोथ। ऐसा नहीं है कि सिर्फ ट्यूबरक्लोसिस के लिए करा के छोड़ दे, उसको एड्स के लिए भी आपको टेस्ट कराना है, एच I we test करा के देखना है। Diarrhoea and vomiting that last for more than a week, एक हफ्ते से उसको डायरिया और वॉमिटिंग है जो ठीक ही नहीं हो रहा है, मेडिसिन लेने के बावजूद भी नहीं ठीक हो रहा है। स्किन पे फंगल इन्फेक्शन आ हो गया है जो कि हील नहीं कर रहा है। सोर्स ऑन स्किन, बड़े बड़े से चकत्ते आ गए, घाव बन गए हैं और पेशेंट अचानक ही ट्यूबरक्लोसिस से इन्फेक्टेड हो जाता है। तो these are the symptoms जो इंडिकेट करते हैं कि patient is suffering with H I V positive. तो you must go for the investigation. जो सिम्टम्स मैंने बताए वो सारे मैंने इसमें दिखाए हैं कि उसकी पूरी बॉडी में सिम्टम्स आते हैं। उसको हेडेक रहता है, देखने में प्रॉब्लम होती है, याददाश्त चली जाती है, वो भूलने लगता है, उसको कफ कोल्ड होने लगता है, निमोनिया हो जाता है। तो ये उसकी पूरी बॉडी में इसके सिम्टम्स आते हैं। These are the symptoms of H I V AIDS. अब इसका ट्रांसमिशन ये किस तरीके से स्प्रेड होता है? H I V spread only in certain body fluid from a person who has H I V. उसके बॉडी फ्लूइड से ही ये ट्रांसफ़र करता है। This fluids are blood, fluid में ब्लड हो सकता है, सीमन हो सकता है, प्री सीमिनल फ्लूइड हो सकता है, rectal fluid, vaginal fluids and breast milk. These are the fluids by which H I V is spread or transmitted from one person to another. Infected vaccine, अगर किसी इन्फेक्टेड पर्सन को हम सेम निडल से वैक्सीनेटेड करते हैं और उसी निडल को हम किसी हेल्दी पर्सन को यूज़ कर लेते हैं तो second person get infected. Even मान लीजिए आपने सैंपल भी लिया है और सेम निडल से दूसरे पर्सन को आप सैंपल लेते हैं तो इट ऑल्सो गेट इन्फेक्टेड। इसीलिए आजकल जितनी भी निडल्स होती हैं उनको उसी टाइम ब्रेक कर दिया जाता है। In fetus through placenta, if the mother is pregnant and she has she is H I V positive, तो through placenta fetus get H I V positive.
Sexual relation with infected female or male, if patient is suffering with the HIV positive and you have unsafe relation with her, then you get infected. Prevention. Prevention is very important at HIV. You should know कि आपको क्या करना है। HIV negative individual prevention, educate yourself and other about the HIV, कि how to prevent, know the HIV status of any sexual partner, partner जिसके साथ भी आप सेक्सुअल रिलेशन बनाते हैं। You should know about her HIV or him HIV status before going into sexual relationship. Use a new latex or polyurea condom every time of, uh, having sex. Consider, uh, use a clean needle whenever you want to give, uh, the blood or whenever you are taking IV fluid, must see the person is using a new needle. कभी भी किसी की यूज़ की हुई निडल को आपको नहीं यूज़ करना है। Be cautious about the blood products. जब ब्लड ट्रांसफ्यूज़न करा रहे हैं तो आपके पास उस ब्लड की पूरी रिपोर्ट होनी चाहिए कि it's tested and it this blood is infection free. Get regular screening, अपनी रेगुलर स्क्रीनिंग करानी चाहिए, रेगुलर टेस्ट कराने चाहिए एचआईवी के। अब हम बात करते हैं पैरासाइटिक इन्फेक्शन। मैंने आपको शुरू में बताया था कि in this chapter we will discuss about the, uh, parasitic infection और सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन। तो अब हम पैरासाइटिक इन्फेक्शन के बारे में बात करते हैं। तो amoebiasis is an infection of the intestine with a parasite called Entamoeba histolytica. Sometimes it becomes fatal when it affects our liver, lungs and brain. It's spread through fecal oral route, कि मतलब फीकल मैटर में जो इसके एग्स होते हैं उसके थ्रू ये हमारी बॉडी में आ जाता है। Spread through food and water if they are contaminated with bacteria. Symptoms and prevention. Symptoms में एब्डोमिनल पेन, जो भी बैक्टीरिया या वायरस हमारे इंटेस्टाइन में इन्फेक्शन करेगा उन सब में हमको loose motion, vomiting, abdominal pain, they all are the common symptoms जो कि आएंगे ही आएंगे। बट इसमें जो स्टूल आता है it mixed with mucus और ब्लड। डायग्नोसिस के लिए आप स्टूल टेस्ट कराते हैं तो उसके अंदर ई हिस्टोलिका प्रेजेंट होता है। प्रिवेंशन में same, maintain good hygiene condition, always wash fruit before eating, एक बार नहीं उसको बार बार रनिंग वाटर में धोकर ही आपको खाना है, because आजकल फ्रूट्स पे भी बहुत केमिकल्स लगे होते हैं। Take clean and chlorinated water, avoid milk, cheese और other unpasteurised dairy product. Always take the pasteurised dairy product.
Now we will talk about hookworm infection. Hookworm का मैंने आपको डायग्राम दिखाया, जैसा कि हुक होता है उसी तरीके से इसकी शेप होती है। It's also a parasite found where people defecate in open space, जहाँ पर लोग स्पेशली खेतों में लोग ओपन स्पेस में डेफिकेशन करते हैं, वहाँ ये बहुत ज़्यादा होते हैं। This is a cylindrical in shape and brown in colour. It lives three to four years in our intestines. ये इसका लाइफ साइकिल है, किस तरीके से जब आप एक इन्फेक्टेड पेशेंट डिफिकेट करता है तो इसके जो एग हैं वो मिट्टी में चले जाते हैं, वहाँ से ये मल्टीप्लाई होते हैं। फिर जब दूसरा पर्सन आता है या वहाँ पे सॉइल से आप कुछ भी खाते हैं, कुछ भी सॉइल में उस सॉइल का उगा हुआ खाते हैं, कंटामिनेटेड खाते हैं, तो ये जो लार्वाज होते हैं वो आपकी बॉडी के अंदर चले जाते हैं। बॉडी से ये धीरे धीरे आपके बॉडी पार्ट से होते होते फाइनली आपके इंटेस्टाइन्स में चले जाते हैं और इंटेस्टाइन में जाकर आपको जो इन्फेक्शन कर देते हैं और आपको बहुत सारे सिम्टम्स इसके अंदर आने लगते हैं। और स्पेशली जैसे फूड पॉइजनिंग के सिम्टम्स आते हैं, जैसे डायरिया के आते हैं, इस तरीके से इसमें भी सिम्टम्स आते हैं। फिर बात हम करते हैं राउंड वॉर्म्स की। जैसा कि डायग्राम में दिखा रखा है कि ये राउंड होता है। Ascariasis is an infection of the small intestine caused by the Ascaris lumbricoides, which is a species of roundworm. Male roundworm 15 से 20 सेंटीमीटर लंबा होता है, फीमेल राउंड वॉर्म 25 से 30 सेंटीमीटर लंबा होता है, क्योंकि ये भी हमारी बॉडी में बहुत दिन तक रहते हैं। और ये यूजुअली आपने देखा होगा कई बार बच्चों के मुंह से कीड़े निकलते हुए, तो राउंड वॉर्म हमेशा माउथ से ही निकलता है और बहुत टाइम तक पेट में रहने से ये anaemia, allergic reaction, abdominal pain, sometimes ऐसा होता है कि चेंज ऑफ वेदर के साथ आपको एलर्जी होती है, आपको ब्रीदिंग की प्रॉब्लम होती है, आपको यही समझ नहीं आता कि ब्रीदिंग की प्रॉब्लम क्यों हो रही है। It's due to round worm होती है। तो हमें हमेशा चेंज इन वेदर में बच्चों को डीवॉर्म करना चाहिए, अल्बेंडाजोल खिला देनी चाहिए उनको तीन दिन तक, जिससे कि वो डीवॉर्म हो जाएं और ये जो एलर्जिक रिएक्शन है वो ना हो, क्योंकि आप ट्रीटमेंट अस्थमा का, ब्रोंकाइटिस का करते रहते हैं और प्रॉब्लम जो लाइज होती है वो because of the worms होती है। तो हमेशा before starting any treatment for allergic reaction deworm the patient. Nausea रहता है, ये उसके सिम्टम्स हैं। इसकी भी लाइफ साइकिल वैसी ही है कि ये भी फीकल मैटर में होता है। फीकल मैटल्स के थ्रू जब आप नंगे, और ये स्पेशली जब आप नंगे पैर मिट्टी में जाते हैं तो ये आपके पैर से चिपक के और फिर ये आपकी बॉडी में जाता है और वहाँ पर ये जाकर इसके जो एग्स होते हैं ये आपकी बॉडी में जाकर ग्रो करते हैं, ग्रो करके <clears throat> लार्वा में कन्वर्ट होके ग्रो करते हैं और फाइनली आपके मुंह के रास्ते से ये बाहर निकलते हैं।
सो लर्नर्स, आज हमने Communicable डिजीज़ लेसन टू पढ़ाया आपको। होप आपको अच्छा लगा होगा, समझ आया होगा। बार बार मैंने पिछले चैप्टर में भी आपको बताया, इस चैप्टर में भी बताऊंगी कि हेल्थ वर्कर्स को बार बार लोगों को, स्पेशली गांव के लोगों को, थिकली पॉपुलेटेड एरिया के लोगों को, इलिटरेट लोगों को, पुअर लोगों को एजुकेट करना है कि हाइजीन हमारे लिए कितना इम्पॉर्टेंट है, किस तरीके से छोटी छोटी चीज़ें अपने जीवन में अपना कर कैसे सिर्फ हाथ धोने की प्रक्रिया को ही ठीक से करने से हम अपने आप को किस तरीके से हेल्दी रख सकते हैं, किस तरीके से डिजीज़ फ्री रह सकते हैं, कैसे स्ट्रीट फूड ना खाकर, बासा खाना ना खाकर हम लोग हेल्दी रह सकते हैं। तो ये सारा जो काम है हेल्थ वर्कर का है, कम्युनिटी हेल्थ वर्कर का है, इस देश को हेल्दी रखने का, जहाँ वो रहता है उस समाज को हेल्दी रखने का सारा काम हेल्थ वर्कर्स का है। होप आप अपने इन कंधों पर इसका भार लेंगे और लोगों को और समाज को हेल्दी बनाने में हमारी मदद करेंगे। धन्यवाद। Thank you very much.